नमस्कार शिक्षार्थियों, NIOS के Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर एनाटॉमी फिजियोलॉजी के तहत कुछ तंत्रों के बारे में अर्थात सिस्टम्स के बारे में बात करेंगे। आज का हमारा विषय है मानव कंकाल तंत्र। आइए जानते हैं कि मानव कंकाल तंत्र क्या है। आपने देखा होगा कि हम सभी सीधे खड़े रहते हैं, दो पैरों पर चलते हैं। तो क्या कभी आपने सोचा है कि यह किस वजह से है कि हमारा यहाँ पर, हम यहाँ पे दो पैरों पे चल पाते हैं? ये सब हमारे कंकाल तंत्र की वजह से संभव हुआ है, जो हमें सीधे खड़े रहने पर सहारा देता है। तो जानते हैं कि इस कंकाल तंत्र में क्या चीज़ है, कितनी अस्थियाँ हैं, ये कैसे निर्मित है और ये किस तरह अपना कार्य करता है। तो आइए जानते हैं कंकाल तंत्र के बारे में। कंकाल तंत्र के बारे में जानते हैं कि कंकाल तंत्र मानव शरीर को सख्त संरचना या रूपरेखा प्रदान करता है, जो शरीर की रक्षा करता है। मानव कंकाल में कुल मिलाकर 206 हड्डियां होती हैं। अस्थि विज्ञान का सही तरह से अध्ययन करने के लिए पूरे कंकाल को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है अक्षीय कंकाल, जिसे हम एक्सियल स्केलेटन कहते हैं। दूसरा है उपांगीय कंकाल अर्थात अपेंडिकुलर स्केलेटन। ये आप इस चित्र में मानव कंकाल पूरा देख सकते हैं कि ये किस प्रकार निर्मित है। ऊपर खोपड़ी है, ये नीचे हड्डियां हैं, हाथों की हैं, पैरों की हैं, रीढ़ की हड्डी है, रिब केज है और पेल्विस है। ये सब आप इस कंकाल में देख सकते हैं कि हमारा ये कंकाल किस तरह से निर्मित है और कौन-कौन सी हड्डियां इसमें हैं। आज हम इसी पे विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखते हैं अक्षीय कंकाल, एक्सियल स्केलेटन। अक्षीय कंकाल किसे कहते हैं? शरीर के मुख्य अक्ष बनाने वाले कंकाल को अक्षीय कंकाल कहते हैं। अर्थात जहां आपका एक्सिस है, जिस पे आपका ये सिर टिका हुआ है, इसको हम अक्षीय कंकाल कहते हैं। अक्षीय कंकाल के अंदर कुल मिलाकर 80 हड्डियां होती हैं। इसमें कपाल, स्कल, कशेरुका दंड, वर्टिब्रल कॉलम, उरोअस्थि, स्टर्नम एवं पर्शुकाएं या पसलियां, रिब्स आते हैं। दूसरा है उपांगीय कंकाल, अपेंडिकुलर स्केलेटन। इसमें कुल 126 हड्डियां होती हैं। इसके अंदर ऊर्ध्व भुजाओं, अपर एक्सट्रीमिटीज़ के साथ स्कंध मेखला अर्थात पेक्टोरल गर्डल और अधा शाखा लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के साथ श्रोणी मेखला पेल्विक गर्डल की हड्डियां शामिल होती हैं। उपांगी कंकाल अक्षीय कंकाल से जुड़ा हुआ होता है। उपांगीय कंकाल वो है कंकाल है जो आपके लटका हुआ होता है, जिसमें आपके ये हाथ और पैरों की हड्डियां आती हैं, इसे हम उपांगीय कंकाल कहते हैं।
आप ये देख सकते हैं चित्र में कि उपांगीय कंकाल कौन सा है और अक्षीय कंकाल कौन सा है। जो आपका ये रेड कलर की बोन्स आपको जिसमें दिखाई दे रही हैं, जिसमें आपका ये स्कैपुला है और हाथों की हड्डियां हैं, पेल्विक गर्डल है और आपके लेग्स की हैं, बोन्स हैं, इसे हम अपेंडिकुलर स्केलेटन कहते हैं। और जो आपको ये नीले तरह की हड्डियां दिख रही हैं, नीले प्रकार की, यह है स्कल जिसमें है आपका रिब केज है, वर्टिब्रल कॉलम है, ये सब एक्शियल स्केलेटन में आता है। तो सबसे पहले हम एक्शियल स्केलेटन की बात करते हैं। इसमें हम खोपड़ी की बात करते हैं। खोपड़ी जिसे हम स्कल कहते हैं, आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि स्कल आपका बिना स्किन के, फेशिया के कैसा दिखाई देता है। इसमें 22 हड्डियां होती हैं। इनमें से 8 अस्थियां संयुक्त रूप से मनुष्य के मस्तिष्क को सुरक्षित रखती हैं। जो आपकी ऊपर की खोपड़ी है, इसमें 8 अस्थियां होती हैं जो आपस में जुड़ी हुई होती हैं, जिसकी वजह से जो हमारा मस्तिष्क है, ब्रेन है, वह सुरक्षित रहता है, उस पर कोई आघात नहीं आता है। इन अस्थियों से बनी रचना को कपाल अर्थात क्रेनियम कहते हैं। ये सभी अस्थियां सीवनों, सूचर्स के द्वारा जुड़ी होती हैं। जैसे हम कपड़ा जोड़ते हैं, उसमें धागा, धागे, सुई धागे से सीवन लगाते हैं, सूचर्स लगाते हैं, ऐसे ही हमारी हड्डियों में भी जो आपस में हड्डियां जुड़ी होती हैं, जो सिर की हड्डियां हैं, उनमें कुछ सूचर्स होते हैं, उन्हें हम अस्थि सीवन कहते हैं। जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं कि हड्डियां जो हैं आपस में जो आपको टेढ़ी मेढ़ी सी ये रेखाएं दिखाई दे रही हैं, ये सूचर्स हैं जिसके द्वारा हड्डियां एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। आइए देखें कपाल में कितनी हड्डियां हैं। कपाल की हड्डियां, फ्रंटल जो आपका माथे का पार्ट है उसमें एक हड्डी होती है, पेराइटल जो आपका साइड्स का पार्ट होता है उसमें दो, टेम्पोरल जो आपका कान वाला हिस्सा होता है उसमें दो, दो तर, दोनों तरफ होती हैं, एथमॉइड नाक के पीछे जो होती है उसमें एक, स्फिनॉइड एक, ऑक्सीपिटल जहाँ पीछे की तरफ जहाँ से वर्टिब्रल कॉलम आपके इसके साथ जुड़ा होता है वह भी एक हड्डी होती है। आप ये देख सकते हैं चित्र में माध्यम से जो पीला है वह आपका फ्रंटल पार्ट है, जो नीला है वह पैराइटल है, ये दो होता है। टेम्पोरल जो आपका ऑरेंज कलर का पार्ट है यह दो होते हैं दोनों तरफ। ऑक्सीपिटल जो ग्रीन कलर का पार्ट है वह पीछे की तरफ एक होता है। इथमॉइड जो आप देख रहे हैं लाल रंग का पार्ट है और स्फिनॉइड जो पिंक कलर का पार्ट है, यह सब मिलकर क्रेनियम बनाता है अर्थात कपाल बनाता है। ये आठ हड्डियां होती हैं। आइए अब देखते हैं ऊर्ध्व शाखा की अस्थियां कौन-कौन सी होती हैं। सबसे पहले हम अपर आर्म ऊपरी बाहु में देखते हैं। इसमें ह्यूमरस होती हैं दो, दोनों तरफ एक एक। अग्रबाहु फोर आर्म जिसमें रेडियस अल्ना होती हैं चार, दोनों तरफ दो दो। मणिबंध रिस्ट में कार्पल्स होते हैं सोलह। हथेली जो पाम आपका है उसमें मेटाकार्पल्स होते हैं दस। अंगुलियां फिंगर्स जो होती हैं जिसे हम फैलेंजेस कहते हैं वो अट्ठाईस होती हैं।
आइए इनमें हम सबके बारे में थोड़ा-थोड़ा विस्तार से जानते हैं कि कैसे कैसे हड्डियां हैं और इनकी क्या-क्या संरचना है। सबसे पहले हम जानते हैं ह्यूमरस के बारे में। यह ऊपरी बांह की एक लंबी हड्डी है। इसमें शीर्ष अर्थात एक हेड होता है और एक शाफ्ट, जो निचला जो लंबा पार्ट होता है उसे हम शाफ्ट कहते हैं, उसे वो इसमें होता है। वह निचले भाग में एपिकोंडाइल्स, मीडियल और लेटरल दोनों तरफ कुछ उभार रहते हैं जिन्हें हम एपिकोंडाइल कहते हैं, वह पाए जाते हैं तथा संधियुक्त सतह होती है जो कोहनी जोड़ का निर्माण करती है। ये आप चित्र में ह्यूमरस देख सकते हैं। इसमें ऊपर जो आप गोलाकार भाग देख रहे हैं यह इसका हेड है और जो लंबा बीच में देख रहे हैं आप ये इसकी शाफ्ट है और ये नीचे जो दोनों तरफ आप ये देख सकते हैं ये इनके एपिकोंडाइल्स हैं। जो मीडियल कोंडाइल है वह अंदर की तरफ रहता है और जो लेटरल कोंडाइल है वह बाहर की तरफ रहता है। इसमें आप ये ग्रूव देख सकते हैं। ये आप इसमें चित्र के माध्यम से अच्छी तरह से देख सकते हैं कि इसमें कुछ उभार जो है हड्डियों पे जहाँ पर आपकी मसल्स अटैच होती हैं उसके बने हुए हैं। जैसे इसमें डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी है जहाँ पे आपकी डेल्टॉइड मसल आकर के लगती है और ये आपका इसमें जो एनाटॉमिकल नेक है, सर्जिकल नेक है, ये सब आप इसमें देख सकते हैं। एक आप इसमें देख रहे हैं रेडियल ग्रूव जहाँ से रेडियल आर्टरी जाती है वह आप इसमें देख सकते हैं। और नीचे आप जो हिस्सा देख रहे हैं यहाँ पर आपका रेडियस और अल्ना का हेड लगता है। जो भी हमने पढ़ा कि एल्बो जॉइंट जहाँ पर बनता है वह ये पार्ट है जो इसका निचला हिस्सा है ह्यूमरस का। जैसे आप दूसरी जगह देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका रेडियस और अल्ना लगा हुआ है जो कि एल्बो जॉइंट का निर्माण कर रहे हैं। अगर आप अपने हाथ में इसे देखना चाहते हैं, ये जो आपकी हड्डी है, ये जो बाहाँ की हड्डी है ये ह्यूमरस है और जो नीचे अंगूठे की साइड वाली है वो रेडियस है और जो उंगली की, छोटी उंगली की साइड वाली हड्डी है आपकी ये अल्ना है। जो ये रेडियस आपकी हड्डी है, रेडियस बोन है, यहीं से रेडियल आर्टरी जाती है जिससे आप पल्स महसूस करते हैं, जिसे हम रेडियल पल्स कहते हैं। यह हाथ के अंगूठे के नीचे ही आप इसको दो उंगलियों के माध्यम से महसूस कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं रेडियस के बारे में। रेडियस यह बांह के अग्रभाग में पार्श्व लेटरल साइड छोर पर एक लंबी हड्डी होती है। इसमें भी ह्यूमरस की तरह एक शीर्ष, शाफ्ट व निचला छोर होता है। शीर्ष ऊपर सपाट होता है तथा यह सिक्के के आकार का होता है। जैसे आप चित्र में देख सकते हैं कि जैसे सिक्का रहता है उसके आकार का इसका ऊपर का हेड होता है। निचला छोर ऊपरी छोर की अपेक्षा अधिक चौड़ा होता है। जो नीचे का पार्ट है वो अधिक चौड़ा होता है, ऊपर का पार्ट कम चौड़ा होता है।
आइए अब बात करते हैं अल्ना की। यह रेडियस से मिलती जुलती लंबी अस्थि होती है। यह रेडियस के साथ मिलकर अग्रबाहु फोरआर्म बनाती है। इसका ऊपरी भाग कोहनी का जोड़ तथा निचला भाग कलाई का निर्माण करता है। ये आप चित्र में देख सकते हैं कि ये रेडियस अल्ना है, दोनों आपस में एक साथ कैसे जुड़ी हुई हैं। ये फेस जो इंटरोशियस मेम्ब्रेन होती है उसके द्वारा ये आपस में एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। अगर ये इंटरोशियस मेम्ब्रेन ना हो तो ये एक साथ फिक्स नहीं हो सकती हैं, ऊपर नीचे होंगी तो जिससे हम अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे। प्रकृति ने, सृष्टि ने हमारी रचना इस प्रकार से बनाई है कि कोई भी चीज़ अपनी जगह से हिलती नहीं है, जितनी उसको ज़रूरत है वहीं पर वह कार्य करती है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि यह आपस में ऊपर एक दूसरे के साथ कैसे जुड़ी हुई हैं। इसी तरह से ये जोड़ शरीर के अंदर बनता है। जो इसका ऊपरा ऊपरी हिस्सा है वह कोहनी का निर्माण करता है, एल्बो जॉइंट का निर्माण करता है और जो निचला हिस्सा है वह कलाई का निर्माण करता है। आप ये फिर से देख सकते हैं कि इसमें ये आपका ह्यूमरस है। आप ये चित्र में देखिए कि आपका ये ह्यूमरस कैसे जुड़ा हुआ है, कहाँ पर है। ये ह्यूमरस आपका ऊपरी बाहु में है, सबसे ऊपर जो मिलता है, और जो रेडियस अल्ना है वह निचली बाहु में आपका दिखाई दे मिलता है। तो ये आपकी हाथ की हड्डियां हैं, ये किस तरह से अरेंज हैं शरीर के अंदर, ये आप चित्र में देख सकते हैं। आइए अब जानते हैं कार्पल्स एंड मेटाकार्पल्स के बारे में। मणिबंध में छोटी अस्थियां होती हैं जिन्हें हम कार्पल्स कहते हैं। इनकी कुल संख्या आठ होती है। यह कलाई में प्रत्येक चार अस्थियों की दो श्रृंखलाओं में स्थित होती हैं। मेटाकार्पल्स हथेली का निर्माण करते हैं। इनकी कुल संख्या पाँच होती है। जब आप हाथ में देखेंगे तो ये जो मणिबंध है, जो कलाई है, इसमें आपकी आठ अस्थियां होती हैं, जिसमें ये चार चार की श्रृंखला में, चार चार अस्थियों में ये दो श्रृंखलाएं स्थित होती हैं कि चार ऊपर होती हैं, चार नीचे होती हैं। इसके नीचे ये मेटाकार्पल्स होते हैं जो हथेली का निर्माण करते हैं। इनकी कुल संख्या पाँच होती है, एक अंगूठे की और ये चार उंगलियों की। तो इस तरह से ये पांच मेटाकार्पल्स आपके होते हैं और आठ आपके ये कार्पल्स होते हैं। ये आप चित्र में भी देख सकते हैं कि ये किस प्रकार से हाथों में अरेंज होते हैं, किस तरह से लगे हुए होते हैं कि ये जो आपकी हड्डियां हैं, ये चार हड्डियां एक तरफ और चार हड्डियां एक तरफ, दो श्रृंखलाओं में ये लगी होती हैं। यह नीचे बोन्स पे, ये नीचे रेडियस अल्ना है, उनके ऊपर कैसे लगी हुई हैं और ये साथ में फैले आपके जो मेटाकार्पल्स हैं इनके साथ ये कैसे अरेंज हैं, ये आप चित्र में अच्छे से देख सकते हैं। दूसरे चित्र में देखेंगे आप, ये कार्पल बोन्स आपको बहुत अच्छे से दिखाई दे रही हैं कि ये किस तरह से जुड़ी हुई हैं। फैलेंजेस, उंगलियों की बात करते हैं अब। यह लंबी अस्थियां होती हैं तथा आकार में छोटी होती हैं। इनकी कुल संख्या चौदह है और उंगलियों में पाई जाती हैं। प्रत्येक उंगली में तीन और अंगूठे में दो होती हैं। जैसे आपने ये अभी फैलेंजेस देखे हैं पीछे कि जो आपके अंगूठा है उसमें ये दो फैलेंजेस हैं और जो आपकी ये उंगलियां हैं बाकी उसमें ये तीन फैलेंजेस हैं। तो इस प्रकार से ये आपकी चौदह होती हैं कि प्रत्येक अंगूठे में दो होती हैं और बाकी उंगलियों में तीन तीन होती हैं।
अब बात करते हैं क्लेविकल की, जो आपकी शोल्डर बोन की हड्डी है। तो आप इसमें देख सकते हैं, यह यहाँ पर जो आपकी ये हड्डी जो आप देखते हैं, ये आपकी क्लेविकल है। यह लंबी हड्डी होती है, इसे कॉलर बोन भी कहते हैं। यह मध्य में स्टर्नम से जुड़ी होती है तथा इसका दूसरा सिरा कंधे के जोड़ से मिलता है। आप इस में देख सकते हैं कि ये कंधे की हड्डी है। ये किस जो यहाँ पर कॉलर बोन है, आप इसको अलग से भी देख सकते हैं। इसके दो एंड होते हैं, लेटरल एंड और मीडियल एंड। मीडियल एंड जो होता है वह स्टर्नम से जुड़ा होता है और जो लेटरल एंड है वह आपका ह्यूमरस के साथ, स्कैपुला के साथ जुड़ा होता है। स्कैपुला, ह्यूमरस और क्लेविकल मिलकर के आपका शोल्डर जॉइंट बनाते हैं। तो आप इस चित्र में अच्छे से देख सकते हैं कि जो क्लेविकल है वह किस प्रकार से शोल्डर जॉइंट का निर्माण कर रही है। ये किस तरह से यहाँ पे स्टर्नम के साथ जुड़ी हुई है और दूसरी तरफ ये स्कैपुला के साथ जुड़ती हुई शोल्डर जॉइंट का निर्माण कर रही है। अब बात करते हैं स्कैपुला की। यह सपाट अस्थि है। यह पीठ के ऊपरी छोर पर दोनों स्कंध क्षेत्रों पर स्थित होती है तथा कंधे के जोड़ का निर्माण करती है। ह्यूमरस, क्लेविकल तथा स्कैपुला मिलकर स्कंध बनाती हैं। जैसे कि अभी हमने आपको बताया है कि यह स्कैपुला जो होती है आपकी पीठ के पीछे जहाँ पे आपका कंधा है, जो उभरी हुई हड्डी होती है, यह स्कैपुला होती है। ये एक सपाट अस्थि है और ये दोनों तरफ पाई जाती है और तथा कंधे के जोड़ का निर्माण करती है। ये आप चित्र में देख सकते हैं कि ये स्कैपुला कैसे दिखाई देती है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या इसके प्रेजेंटेशंस हैं, आप इसमें देख सकते हैं कि ये जो आपका गोलाई वाला हिस्सा है ये आपका ग्लेनॉइड कैविटी है जो कि ह्यूमरस के साथ जाके जुड़ता है। ऊपर ये आपका स्पाइनल नोड, इसकी स्पाइन होती है, तीखा सा पार्ट होता है जो आप अपनी पीठ पर महसूस करते हैं, एक उभरा हुआ सा पार्ट, वह स्कैपुला का स्पाइनल प्रोसेस होता है, वो आपको दिखता है। इसमें एक एक्रोनियम, एक्रोमियल प्रोसेस है। ये सब पार्ट जो है आपस एक दूसरे के साथ मिलके क्लेविकल यहाँ इसके ऊपर मिलकर के आप शोल्डर जॉइंट का निर्माण करते हैं। अब बात करते हैं उरोअस्थि, स्टर्नम और पसलियों की रिब्स की। उरोअस्थि तथा पसलियाँ सपाट अस्थि होती हैं। उरोअस्थि छाती के अग्रभाग के मध्य में स्थित होती है। पसलियाँ उरोअस्थि से घुमावदार रूप में जुड़ी होती हैं तथा पीठ में वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी होती हैं। पसलियाँ छाती के दोनों ओर बारह-बारह की संख्या में होती हैं। पसलियाँ और उरोअस्थि मिलकर छाती में अस्थियों का एक पिंजरा बनाती हैं जो हृदय तथा फेफड़ों की रक्षा करता है। आप चित्र में देख सकते हैं उरोअस्थि, जो ये पीली पीली बोन आपको दिखाई दे रही है, ये उरोअस्थि है, स्टर्नम है और ये साइड का व्यू आप देख रहे हैं कि इसमें किस प्रकार से रिब्स जो हैं आपस में आकर के जुड़ी होती हैं। ये एक सपाट अस्थि आप देख सकते हैं, जैसे टाई का हम बनाते हैं, बोन कॉलर टाई होती है, उस तरह की आपको ये बोन दिख रही है। ये स्टर्नम है, यहाँ पे इसके दोनों तरफ क्लेविकल जुड़ी होती है, इसमें क्लेविकल एंड है और ये इसकी ऊपर जो रहती है सुप्रा इसकी नोच है। दूसरा आप ये रिब केज देख रहे हैं, जहाँ पर ये रिब्स आपस में घुमावदार तरीके से जुड़ी हुई हैं, जो स्टर्नम के साथ मिली हुई हैं, जिसमें हम इसको आप एक तरह से कह सकते हैं कि पिंजरा जैसा निर्माण ये कर देती हैं। इसके अंदर आपका फेफड़े और हृदय सुरक्षित रहते हैं। यदि ये ना हो तो हृदय और फेफड़ों को बहुत नुकसान हो सकता है। जो वह कार्य अपना ठीक प्रकार से कर सकते हैं इनके अंदर रहकर, वो इनके बाहर नहीं कर सकते हैं। पीछे आप ये देख सकते हैं साथ में चित्र में ही कि ये स्टर्नम जो है क्लेविकल से कैसे जुड़ा हुआ है और यह पीछे की तरफ आपके जो रिब्स हैं वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी हुई हैं। अब बात करते हैं वर्टिब्रास की। यह अनियमित अस्थि का प्रकार है, जहां आपने अस्थियों के रूप के बारे में पढ़ा होगा कि अस्थियां कितने प्रकार की हैं, लंबी हैं, छोटी हैं, चपटी होती हैं, अनियमित होती हैं। तो यह अनियमित अस्थि का प्रकार है। रीढ़ की हड्डी वर्टिब्रल कॉलम जो है का निर्माण वर्टिब्रा करते हैं, जिनकी कुल संख्या 26 होती है। प्रत्येक वर्टिब्रा मनका के समान होता है, जो माला में आप मनका देखते हैं उनके समान इनकी रचना होती है, जो एक दूसरे से चेन की तरह जुड़े होते हैं। यह गर्दन में सात होते हैं, जिन्हें हम सर्वाइकल वर्टिब्रा बोलते हैं। छाती में बारह, थोरेसिक वर्टिब्रा बारह होते हैं। पीठ में पाँच, जिन्हें हम लंबर वर्टिब्रा बोलते हैं। एक त्रिक में सैक्रम जो होता है उसमें एक होता है, ये फ्यूजन होता है बोन्स का, और एक अनुत्रिक कॉकिक्स में एक होता है। ये रीढ़ रज्जु स्पाइनल कॉर्ड को सुरक्षा प्रदान करते हैं। जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड है वह इस वर्टिब्रा वर्टिब्रल कॉलम के अंदर से जाती है, जिसकी वजह से वह सुरक्षित रहती है। ये आप वर्टिब्रा जो वर्टिब्रल कॉलम है उसका हम फोटो देख सकते हैं कि ये किस प्रकार से आपको दिखाई देती है। इसमें आप देख सकते हैं कि ये दो कर्व हैं, एक सर्वाइकल है और एक ये लंबर है, जहाँ पर आपका ये उभार निकला हुआ है। इस कर्व को मेंटेन करना हमारा पोस्चर जो हमारा सीधा रहता है तो ये हमारा कर्व आता है। अगर हम सीधे खड़े नहीं होते हैं तो यह कर्व ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमें पेन्स आते हैं, लंबर एक बोलते हैं, जैसे हम कई को सुना है कि कमर दर्द हो रहा है या सर्वाइकल की प्रॉब्लम हो रही है, सर्वाइकल हो रहा है, स्पॉन्डिलाइटिस हो रहा है, तो यह सब अगर ये कर्व ख़राब हो जाता है बॉडी में तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। तो आप ये देख सकते हैं, अगर किसी को कमर में दर्द है या कहाँ पर दर्द है तो उसके हिसाब से आप उसको बता सकते हैं कि पोस्चर की वजह से आपको दर्द हो रहा है तो आपको अपना पोस्चर सीधा करना है, ठीक करना है, कुर्सी पे कैसे बैठना है, तो ये सब आप लोगों को बता सकते हैं जो ये शिकायत करते हैं कि उन्हें सर्वाइकल की प्रॉब्लम है या कमर दर्द की प्रॉब्लम है। अब हम देखते हैं अधोशाखा की हड्डियाँ। अभी हमने ऊपरी शाखा की हड्डियाँ देखी थी और साथ में स्टर्नम जो हमारा रिब केज होता है उसकी हड्डियाँ हमने देखी थी। अब हम देखेंगे अधोशाखा में कौन-कौन सी हड्डियाँ आती हैं।
सबसे पहले है जांघ की हड्डी, जिसे हम थाई कहते हैं। इसमें फीमर होती है, सबसे बड़ी हड्डी होती है शरीर की, दो होती हैं ये, दोनों तरफ एक एक। पिंडलियों में काफ्स में दो होती हैं, टिबिया और फिबुला चार, दोनों तरफ दो दो। घुटने में आती हैं, नी में पटेला आती है दो, दोनों तरफ एक एक। टखना एंकल जो होता है उसमें आपके टार्सल्स होते हैं चौदह, तलवा जो फुट है उसमें मेटाटार्सल्स होते हैं दस और उंगलियां फैलेंजेस जो होती हैं अट्ठाईस। ये जो आपके मेटाटार्सल्स हैं, फैलेंजेस हैं, ये जैसे हाथ में ऊपर हैं वैसे ही आपके ये नीचे हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे हम कूल्हे की अस्थि की, हिप बोन के बारे में। आप ये रचना देख सकते हैं कि कूल्हे की एक साइड की हड्डी आपको किस प्रकार से दिखाई देती है। ये तीन बोन्स का फ्यूजन होती है, ये एक अस्थि बनती है। यह एक सपाट अस्थि है। सैक्रम, इस्चियम तथा प्यूबिस मिलकर के श्रोणी मेखला का निर्माण करते हैं, पेल्विक गर्डल का निर्माण करते हैं। आप ये सबसे ऊपर इसकी एक हड्डी देख सकते हैं कि एक साइड की हड्डी कि ये कैसे दिखती है आपको। सबसे ऊपर जो आपका इलियम है, ये आपका इलियम है। बीच वाला जो पार्ट है आपका, यहाँ पर ये इस्चियम है और ये आपका प्यूबिस है। जो ये रेड कलर का पार्ट है ये प्यूबिस है और दूसरा जो आपका ये पर्पल कलर का पार्ट है ये इस्चियम है। तो ये आपका तीन बोन्स मिलकर के एक बोन हिप बोन बनाती हैं, दोनों तरफ एक एक होती हैं। आप इसमें नीचे वाले चित्र में देख सकते हैं कि यह शरीर में किस प्रकार से जुड़ी हुई हैं। ये सैक्रम से जुड़ी हैं और आपस में ये प्यूबिस जो होते हैं, दोनों तरफ के प्यूबिस आपस में जुड़े होते हैं और जो आपका पीछे इलियम वाला पार्ट है वह सैक्रम बोन से जुड़ा होता है। और जो आपकी हिप बोन है इसमें जो आपको एक सर्कल, एक गड्ढा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आकर आपकी फीमर जुड़ती है और एक जो आपका हिप जॉइंट है उसका निर्माण करते हैं। आइए अब जानते हैं फीमर के बारे में। यह लंबी अस्थि होती है। इसमें एक शीर्ष, एक हेड, शाफ्ट तथा मीडियल और लेटरल एपिकंडाइल्स तथा निम्न भाग में आर्टिकुलेट, जहाँ पर दूसरी हड्डियाँ आके जुड़ती हैं वह वाली सतह होती है। यह ह्यूमरस से अधिक लंबी होती है तथा इसकी जो ग्रीवा है, जो नेक है, वह ह्यूमरस से आपको अधिक ज़्यादा देखने को मिलेगी। जब आप इसको देखेंगे ह्यूमरस को और फीमर को, तो दोनों में अलग-अलग कैसे पहचान करेंगी? जो ह्यूमरस है वह छोटी होती है और जो फीमर है वह लंबी हड्डी होती है। यह शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है। तो इसमें और दूसरी बात, जो इसकी नेक होती है वह ह्यूमरस की नेक से ज़्यादा लंबी होती है, ज़्यादा अधिक अच्छे से दिखाई देती है। यह जांघ में स्थित है, अतः इसे जंघा अस्थि भी कहते हैं और यह शरीर की सबसे लंबी अस्थि होती है। इसमें भी आप देख सकते हैं ये इसका हेड है और ये नेक है जो कितनी बड़ी आपको दिखाई दे रही है, जबकि हमने देखा था ह्यूमरस में इतना इतना बड़ी नेक उसकी नहीं थी। और ये इसके ऊपर ग्रेटर ट्रोकेंटर होते हैं जो अलग से आपको उभार दिखाई दे रहे हैं और नीचे जो है इसके लेटरल कंडाइल और मीडियल एपिकंडाइल आप इनको देख सकते हैं। अब बात करते हैं टिबिया की।
यह पिंडली की लंबी अस्थि है। यह पैर के भीतरी भाग में घुटने से शुरू होती है तथा एड़ी पर समाप्त होती है। इसमें ऊपरी छोर शाफ्ट तथा निचला छोर होता है। ऊपरी छोर घुटने का जोड़ बनाता है तथा निचला छोर टखने का निर्माण करता है। फिबुला, यह भी एक लंबी अस्थि है। इसमें शीर्ष शाफ्ट होते हैं। यह भी पिंडली की हड्डी है जो कि पैर के बाहरी भाग में लेटरली साइड में होती है। पैर के पार्श्व भाग पर टिबिया के ऊपरी तथा निचले छोर पर मध्य रूप से संयुक्त है। अब आप इन दोनों हड्डियों को इस चित्र में देख सकते हैं कि जो ये चौड़े वाली हड्डी है जिसमें ऊपर आपको चौड़ा पार्ट दिखाई दे रहा है, ये आपकी टिबिया है और इसके साथ में जो पतली सी हड्डी आपको दिखाई दे रही है यह फिबुला है। आप इस चित्र में देखिए जो साइड में है कि आपकी ये दोनों अस्थियाँ जो ये लाल रंग की है ये आपको फिबुला दिखाई दे रही है और जो ये सफ़ेद रंग की हड्डी इसके साथ में है यह टिबिया है। इसके ऊपर आपकी दोनों तरफ फीमर हैं और जो बीच में है पटला जो है वो दोनों के आपके फीमर और टिबिया के बीच में रहती है। दोनों के बीच में रह के आपका ये नी जॉइंट जो बनता है उसमें हेल्प करती है। जो आपकी टिबिया होती है वह पैर के भीतरी भाग में मीडियली साइड में होती है और जो फिबुला होती है वह लेटरल साइड में होती है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि आपके शरीर में हड्डियाँ कितनी हैं, किस प्रकार से आपस में जुड़ी हुई हैं। यह जो हड्डियाँ हैं आप आपका जो मसल्स आपके हैं उनको इंसर्शन में और ओरिजिन में हेल्प करती हैं। आपने इनमें ग्रुप्स देखे हैं कि ये जो हड्डियाँ होती हैं आपकी जो मसल्स हैं उनको ओरिजिन और इंसर्शन में हेल्प करती हैं। जितना भी आपके शरीर की मूवमेंट है यह सब इन हड्डियों के कारण संभव हो पाती है, क्योंकि आपके शरीर को एक रच संरचना प्रदान करते हैं, आपको एक रूपरेखा देते हैं जो आपका आकार दिखाई देता है इन हड्डियों की वजह से दिखाई देता है। जितनी भी आपके शरीर में आप इसको देख पाते हैं, ताकत रहती है जो हम बोलते हैं, ये हड्डियों की वजह से आप कोई भार उठा पाते हैं। ये लीवर के भांति भी आपके शरीर में कार्य करती हैं। तो इसलिए इन हड्डियों का आपका जब फ्रैक्चर होता है या कुछ होता है तो हम हड्डियों की अगर हमें नॉलेज रहेगी कि कौन सी हड्डी कहाँ पर है तो हम बता पाएंगे कि फ्रैक्चर कहाँ पर हुआ है, कौन सी हड्डी में हुआ है, तो उसके हमें क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी हैं कि ये सिंपल फ्रैक्चर है कि एक हड्डी है। जैसे मान लीजिए ह्यूमरस में फ्रैक्चर हुआ है तो सिंपल फ्रैक्चर होता है ज़्यादातर, क्योंकि एक ही हड्डी है तो उसको हम आसानी से जोड़ सकते हैं। यदि नीचे वाले हिस्से में जहाँ पर निचली बाहाँ है या निचला पैर है उसमें कहीं फ्रैक्चर हुआ है तो क्योंकि दो हड्डियाँ साथ में हैं तो वो कम्प्लेक्स फ्रैक्चर की स्थिति आ जाती है। तो इस तरह से आप ध्यान दे सकते हैं कि हड्डियों की जानकारी होना कि कहाँ पर कौन सी हड्डियाँ हैं, कितनी हड्डियाँ हैं शरीर में, किस प्रकार से हैं, तो आप इसमें इसमें अच्छे से दूसरे लोगों की मदद कर सकते हैं। बीइंग एक हेल्थ वर्कर, आप जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप किसी भी पेशेंट की अच्छी से स्थिति का बारे में बता सकते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा, आपने जाना कि इसमें जो फीमर है आपकी शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है, तो कभी आपने सोचा है कि आपके शरीर में सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है और कहाँ पाई जाती है?
आपके शरीर की सबसे छोटी अस्थि कान में पाई जाती है और इसे स्टेप्स कहते हैं। यह बचपन से ही सबसे छोटी रहती है आपके शरीर में। तो इस तरह से जब आप अच्छे से देखेंगे तो एक बहुत दिलचस्प तरीके से आप जब हड्डियाँ के बारे में देखेंगे तो आपको एक बहुत दिलचस्प ये तंत्र लगेगा कि किस प्रकार से ये कार्य कर रहा है शरीर में, कैसे आपस में जोड़ मिले हुए हैं, किस प्रकार से एक दूसरे पे बिना घर्षण किए ये एक काम कर रहे हैं। जब हमने देखा कि नी जॉइंट्स की प्रॉब्लम शुरू होती है बड़े लोगों में, तो जो आपके जोड़ों के बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है, जिसकी वजह से घर्षण कम होता है, आपस में रगड़ नहीं लगती है, तो वह धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाता है। या जो हमने देखा कि साथ में देखते हैं कि जब ट्यूबरस अलग से छोटी छोटी हड्डियाँ उसमें उसके ट्यूबर्स निकल आते हैं, तो वह आपके जो नॉर्मल फंक्शनिंग है उसमें गड़बड़ करते हैं, तभी नी जॉइंट्स की शिकायत, पेन की शिकायत आती है। तो इस तरह से आप ध्यान रखेंगे कि हड्डियाँ जो हैं शरीर में कितनी हैं, किस प्रकार से आप उनका ध्यान रख सकते हैं और दूसरों की मदद कर सकते हैं। इसी के साथ आज का यहाँ पर ये हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद।